ब्रह्मचर्य से अपने मन को जीतने में कितना समय लगेगा? और एक इंसान अपनी दिनचर्या में ऐसा क्या कर सकता है जिससे उसका दिमाग एक ओजस्वी महापुरुष जैसा बन जाए, जिसके दिमाग में एक भी गंदा विचार ना आता हो? महात्मा बुद्ध कहते हैं, जो व्यक्ति इस मन को जीत सकता है, वो पूरी दुनिया को भी जीत लेगा, क्योंकि 99% लोग इस मन के वश में हैं। लेकिन अगर आप मन से ऊपर उठ गए तो फिर इसका कोई भी विचार आपको विचलित नहीं कर सकता। मन आपसे कोई भी गलत काम नहीं करवा पाएगा जब तक पावर ऑफ़ इंटेलिजेंस आपके पास है। महापुरुषों की तरह एक बार ये ताकत आपके पास आ गई, फिर आप खुद बोलोगे कि भाई इतना अच्छा फील होगा मुझे, ये मैंने कभी नहीं सोचा था। मानो नई ज़िंदगी मिली हो। दोस्तों, सबसे पहला स्टेप है हमारा अपने दिमाग के डोपामिन लेवल को बैलेंस करना। कई सारे साइंटिफिक research में यह पाया गया है कि इंसान को 90 दिन का समय लगता है अपने सेल रिसेप्टर्स को ठीक करके किसी भी आदत से बाहर आने के लिए। तो हम सब मिलकर एक चैलेंज लेंगे 90 डेज़ का, जहाँ हम किसी भी कीमत पर अपने ब्रह्मचर्य को नहीं टूटने देंगे ताकि हमारा ब्रेन रिवायर हो जाए। इस समय हम अनहेल्दी सोर्स ऑफ़ डोपामिन से दूर रहेंगे, यानी कोई भी ऐसी चीज़ जो पल भर का मज़ा देती है, लेकिन बाद में शरीर को नुकसान पहुंचाए, इन सबसे दूर रहेंगे। हमारे शास्त्रों और पुराणों में हज़ारों वर्षों से उपवास और व्रत रखने की परंपरा है, जिसमें हम परमात्मा की भक्ति में समय देते हैं। खुद पर संयम रखने से शारीरिक तौर पे अनेकों लाभ मिलते हैं, लेकिन साथ में मानसिक तौर पे देखा जाए तो हमारा दिमाग पहले जैसा हो जाता है। मित्र, इस चैलेंज को पूरा करते हुए जब कभी आपको बुरा विचार आए और आपको उससे बाहर आना है तो मानसिक शक्ति को किसी दूसरे विचार में तुरंत लगा दें। जैसे कि अब मैं पुशअप लगाऊँगा, यानी ब्रह्मचर्य की ऊर्जा को आपने एक सकारात्मक दिशा दे दी, जिसे हम एनर्जी ट्रांसम्यूटेशन के नाम से भी जानते हैं। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के एक स्टडी में उन 38 लोगों को लिया गया जो किसी बुरी आदत पे फंसे हुए थे। तो जब भी मन उन्हें गलत काम करने को कहता, तब वो स्टडी के हिसाब से उन्हें 20 पुशअप्स और 10 सिटअप्स करने को बोला जाता। इस तरह की फ़िज़िकल एक्टिविटी करने से इनएक्टिव नर्वस सेल्स जाग जाते हैं और उस गलत विचार की ताकत कम होने लगती है। एक समय ऐसा भी आया कि उत्तेजना का कारण बनने वाले ब्रेन सर्किट्स कमज़ोर होने लगे और वो इस आदत से बाहर आ पाए। डोपामिन फास्टिंग के दौरान एक प्रैक्टिस आपके दिमाग को काफ़ी ज़्यादा हेल्दी बनाएगा, वो है मुनि स्नान, यानी सुबह चार से पाँच बजे तक में नहा लेना। प्राचीन ग्रंथों में इस विधि के बारे में कहा जाता है कि ऐसा करने से व्यक्ति का दिमाग इतना स्ट्रांग हो जाता है कि कोई चीज़ उसे विचलित नहीं कर पाती। दोस्तों, हर ओजस्वी महापुरुष में आप देखेंगे कि वे सभी मेडिटेशन यानी ध्यान में काफ़ी ज़्यादा बल देते आए हैं। मॉडर्न साइंस में भी ये प्रूवन है कि जो लोग मेडिटेशन नहीं करते, उन्हें अगर कोई भी गंदी गलत चीज़ें दिखा दी जाएँ तो उनके ब्रेन का एमिगडाला काफ़ी ज़्यादा सक्रिय हो जाता है। ये वो हिस्सा है जो हमारे इमोशन से जुड़ा है। लेकिन उन सभी लोगों ने जब आठ हफ़्ते तक रोज मेडिटेशन किया तो उनका एमिगडाला बिल्कुल नॉर्मल लेवल पर आ चुका था। यानी उन्हें दिमाग को शांत और शुद्ध करने में सफलता मिली। और जब मन को जीतने की बात आती है तो जो इंसान पूरे डिसिप्लिन के साथ जीता है, वो तीन साल के ब्रह्मचर्य के अभ्यास के बाद इस लेवल पर आने लगेगा।
दोस्त, अगर आप भी हमारे साथ ब्रह्मचर्य चैलेंज लेने के लिए तैयार हैं तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और एक वादा कर दें आज कमेंट सेक्शन में कि हाँ भाई, मैं तैयार हूँ बिना रुके ब्रह्मचर्य का पालन करने के लिए। हम लोग शुरुआत कर रहे हैं नब्बे दिन के ब्रह्मचर्य से और इसमें कौन सी किताब हमें पढ़नी चाहिए, उसका लिंक हमने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप देख सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।